बुधवार, 29 मार्च 2023 का दिन आपके लिए कैसा रहेगा? आज आपके जीवन में क्या-क्या परिवर्थन हो सकता है? आज आपके सितारे क्या कहते हैं? मेश राशी आपका मन आनंदित रहेगा इस राशी के जो लोग कपड़े का बिजनेस करते हैं आपको उमीद से ज्यादा लाग मिल सकता है लंबे समय से चली आ रही स्वास्थ समबंधी समस्याओं का अन्थ होगा इंजिनेरिंग कर रहे छात्रों को किसी अच्छी कमपनी से जॉब के लिए कॉल आ सकता है आपको कुछ धार्मिक कार्य करने का मौका मिल सकता है आपकी आर्थिक स्थिती मसबूत होगी वृषब राशी आप चिंतामुक्त रहेंगे इस राशी के जो लोग जूतों का बिजनेस करते हैं उनके बिजनेस का विस्तार हो सकता है जो छात्र कॉमर्स फीड से है उन्हें कुछ नया सीखने को मिलेगा आपके शिक्षक भी आपसे खुश रहेंगे इस राशी के जो लोग सरकारी नौकरी में हैं उन्हें कोई नई जिन्मेदारी मिल सकती है जिससे आर्थित लाब होने की ज्यादा संभावना है सारी परिशानिया दूर होंगी परिवार के साथ समय बिता सकते हैं मिथुन राशी आपका दिन ठीक ठाक रहेगा कार्यक्षेत्र में आपको मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है व्यापारी वर्ग के लोगों को आर्थिक लाब होने के योग बनते दिख रहे हैं किसी नई डील में पैसा लगाने से पहले किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह ले सकते हैं घर के कारियों में बड़े भाई का सहयोग प्राप्थ होगा इस राशी के शिक्षकों को पदोनती भी मिल सकती है जीवन साथी से रिष्टा मजबूत होगा इस राशी के जो लोग वाहन खरीदना चाहते हैं उनके लिए दिन उत्तम है करक राशी दिन मिला जुला रहेगा बड़ों की सलाह लेने से बिगड़ा हुआ काम भी बन सकता है विवाहित लोगों को दामपत्य जीवन का सुख प्राप्थ होगा युवाओं के लिए सपलता के नए दर्वाजे खुलेंगे बच्चों के साथ ज्यादा समय बिताने का मौका मिलेगा जो लोग लोहे का बिजनिस करते हैं उनके व्यापार का विस्तार होगा आपके स्वास्थ में उतार चड़ाव की स्थिती बनी रहेगी बदलते मौसम का ध्यान रखने की जरूरत है मुश्किलों का अंठ होगा सिन्ह राशी दिन बहुत अच्छा रहेगा आप अपने सोचे हुए कारियों को जल्दी पूरा कर लेंगे जो लोग वकालत कर रहे हैं उनको कोई बड़ा केस मिल सकता है आपको बड़े भाई का सहयोग मिलेगा महिलाओं के घर के काम समय से पूरे हो जाएंगे जिससे उन्हें राहत मिलेगी मातापिता के आशिरवाद से किये गए कारियों में सफलता मिलेगी अपनी वाणी पर सन्यम रखें किसी के बीच में बोलने से बचना होगा कन्या राशी आपका दिन खुशियों से भरा रहेगा जो लोग राजनीती में हैं उन्हें कोई बड़ा पत दिया जा सकता है लोगों के बीच आपकी लोग प्रियता बढ़ेगी छोटे स्थर पर व्यापार करने वालों को उम्मीद से अधिक धन लाब होगा लवमेट के लिए दिन रिष्टों में मिठास दिलाने वाला रहेगा पार्टनर के साथ अच्छा समय बिता सकते हैं जो लोग प्रॉपर्टी का काम करते हैं किसी अच्छी जमीन में पैसा लगा सकते हैं जिससे उन्हें लाब होगा तुला राशी दिन सामान्य रहने वाला है जो लोग बिजनिसमेन है उन्हें आर्थिक उतरचाफ देखने को मिल सकता है अगर लंबे समय से किसी बात को लेकर परिशान है तो उसे पार्टनर के साथ शेयर कर सकते हैं मन को शांती मिलेगी पैसों से जुड़े लेंदेन करने से बचना होगा किसी को बिना सोचे समझे पैसा उधार देने से बचे छात्रों को शिक्षकों का पूरा-पूरा सहियोग मिलेगा जिससे पढ़ाई में मन लगेगा कुल मिलकर आपका दिन सुख में रहेगा बिश्चिक राशी आपका दिन बहुत अच्छा रहने वाला है आपके रुके हुए काम पूरे होंगे जो लोग थेटर और फिल्म लाइन में काम करते हैं आज उन्हें नई उपलब्धिया प्राप्थ हो सकती है विवायोग्य पुरुशों के लिए कोई अच्छा रिष्टा आ सकता है आपको कोई प्रेन प्रस्ताब भी मिल सकता है इस राशी के जो लोग प्राइवेट जॉब करते हैं उनको बॉस से तारीफ मिलेगी और नौकरी में प्रमोशन भी मिल सकता है बच्चों के साथ शाम को खेलने में थोड़ा समय बिता सकते हैं धनु राशी, आपका दिन बहतरीन रहने वाला है हर किसी को साथ लेकर चलने का प्रयास करेंगे है जो लोग वकील है आपको किसी पुराने केस में सफलता प्राप्थ हो सकती है कार्यक्षेक्र में जूनियर्स का सहियोग मिलेगा जो लोग जमीन खरीदना चाहते हैं उन्हें आज फायदे का सौदा मिल सकता है घर पर कोई धार्मिक आयोजन करवा सकते हैं आपको कोई सामाजिक कार्य करने का मौका भी मिलेगा आर्थिक स्थित्ती पहले से बहतर होंगी मकर राशी दिन बहुत अच्छा रहने बाला है जीवन में आपको नया मुकाम प्राप्थ होगा जो लोग फैशन डिजाइनर है उन्हें अच्छे काम के लिए सम्मानित किया जा सकता है साथ ही जो लोग संगीत और गायन के ख्षेत्र से जुड़े हैं समाज में उन्हें प्रसद्धी मिलेगी आपको किसी बड़ी म्यूजिक कंपनी से ओफर भी मिल सकता है आप नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो दिन बहुत बढ़िया है सफलता प्राप्थ होगी कुम्भराशी दिन सुनहरा रहने वाला है पूरे दिन प्रसंता बनी रहेगी जो लोग सरकारी नौकरी कर रहे हैं आफिस में उन्हें सहयोगियों की मदद मिलेगी प्रापर्टी के कारोबार से जुड़े लोगों को उम्मीद से अधिक धन लाब होने के आसार बन रहे हैं लवमेट के लिए दिन काफी अच्छा है जो युवक नौकरी की तलाश कर रहे हैं उन्हें अच्छी नौकरी मिलने की उम्मीद है आपको किसी से उफार मिलेगा जरूरत मंद लोगों की सहायता करेंगे का सम्मान होगा आपकी लेखनी की तारीफ हर जगह होगी सोशल मेडिया पर एक्टिव रहना आपके लिए बहुत फायदेमंद रहेगा किसी पुराने दोस्त से मुलाकात हो सकती है समाजिक संगठन से जुड़े लोगों को समाज में उनका पद और प्रतिष्ठा बढ़ेगी पारिवारिक जीवन सुखी रहेगा हर काम में आपको पत्नी का सहयोग प्राप्थ होगा रोजगार की प्राप्ती होगी है अपना दैने राशिपल जानने के लिए रिप्या हमारे चैनल में लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें धन्यबाद